कि सवाइब घर इंसानों से अच्छे लगते ईक सी जगह पर आपको घर लेकर देने जा रहा हो जहांपे आपके बचे हर वक्सांद आपके फुटबाल एकडमी के इंदर 돼요 collain Chase करें आप तंदूसर तो wana अपकर एकडमी बढ़ुं जाके फुटबाल खेलें डेली खेलें और फिट रहें तंदुस रहें इसके बाद मैं आपको घर दिखाने जा रहा हूं गर देखने से पहले जाके रिच रिच यसे के साथ आप अनर आएंगे तो एक बहुत ही कमाल का वक्तर ची़ घर बाद मीडिया वाल तो दिवार के साथ चिपकाकर बना चाहिए यहां तो यहां भी खास चीज आपको दिखाता हूं इसके back side पे आपका बड़ा ही जबरदस open kitchen मुझूद है और open kitchen अपकी ज़रूरत की जो चीजे वह सारी लगी नहीं आपका oven लगा आपका stove लगा आपका hood लगा आपका बड़ी ही जबरदस cabinet space चार होगी है kitchen बहुत ही जबरदस तरीके से त्यार किया गया और यह double unit घर है kitchen उपर भी है जो इससे भी खूबसूरत है थोड़ी दिर बाद उसको देखिएगा आए आपको एक इसका guest room दिखाऊ जो इसका guest room है वह अच्छे तरीके से त्यार किया गया है अभी यहां पर आप देखें बॉल बड़ा कमाल का हुआ है front side पर आप देखेंगे दिनको lights off भी होती है तो बड़ी जबर्दस ventilation space आती है light space बहुत जबर्दस दर्वाजों पर जो काम हुआ है वह बहुत अच्छा है बड़ी बजनी दर्वाजे और बड़ी जबर्दस जो है wood work किया गया इसी के साथ ही ground floor पर आपके दो bedrooms है पहला bedroom back side पर इसका attached washroom है और इसी के साथ ही बड़ी ही जबर्दस यहां पर बनाई गई है आपकी cabinet space अच्छी खासी बड़ी cabinet space है साथ मनला घर के अंदर अमुमी तोर पर वैसी इतनी cabinet space होनी चाहिए कि आपकी ज़रूरत की सारी चीज़े है वो यहां पर इसके अंदर आ सके and then पर आपकी laundry space की interest जा रही है and यहां पर आ जाते हैं तो एक अदर बड़ा दबरदस्ट किसम का आपका washroom यहां पर बनाया गया है ground floor के उपर आपके पास मुझूद है एक kitchen, एक guest room, दो bedrooms, दो washrooms और एक चोटा सा store area अब आएं तल्दी से आपको first floor के उपर लेके चलता हूँ first floor की जो सबसे शांदार चीज़ है ना वो है इस घर का kitchen आएं Sir, यह kitchen जो है इसकदर rich style के साथ और इसकदर बहतरी बूड़ बूड़ के साथ जो kitchen बनाया गया है वो कमाल गया इसके color combination का जो ख्याल रखा गया वो भी सर अंत है Sir, आजाएं इस side बे यहां से आपकी light space, natural light आने के इंतिजाम के गया है यहां पर बहुत बड़ी cabin space बनाई गयी है style बहुत प्यारा है design बहुत प्यारा है इसी के साथ ही जब आप आजाते हैं अपने lounge area के अंदर lounge area में इसी के साथ ही पहले bedroom के अंदर जब हम आते है तो पहले bedroom का वाल बैट देखीगा and in front size पर यहां से आपको interest मिल जाती है यहां से नीचे terrace area की और terrace area अच्छा अच्छा बड़ा है इसी के साथ ही यह color combination white and grey style है यह बहुत प्यारा लग रहा है यहां पर थोड़ा ब्राउनी shade दे रहा है जो वाल आपका washroom का काम बहुत अबर दस चोटे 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 बनाएंगें लेकर बहुत अच्छी तरीके से बनाएंगें पूरी पूरी टाइल इस्तमाल की गई है क्योंकि मुस्त भी होता है कि सिर्फ पांच फूट तक टाइल यूज करते हैं लेकर यहां पर पूरी टाइल यूज कुई है इसी के साथ ही दूसरे bedroom के अंदर आते हैं यहां पर दूसरा bedroom है और यहां पर आपकी टाइल वर्ग के साथ आपकी वाश्रूम बड़ी जबरदस त्यार के लिए हर कोई जाना चाहता है इसकी कीमत तो कीमत है इसकी सिर्फ दो क्रोड नवे लाक में साथ मनला डवल यूनिट पांच बडरूम में मुश्तमिल यह घर आपको मिल सकता है बैडिए टाउन फेज एट के अंदर वो भी स्टेडियम के फुट वाल स्टेडियम के बिल्कुल सा हासल करने के लिए नीचे दिएगे नेमर 0337 7777 3325 पा कॉंटक कीजिए ताके मेरी टीम आपको सर्विसेस प्रवाइड के सके थैंक यू इस तकि मज़